असलाम आलेकुम नमस्ते सस्यकार आज हम बनाने वाले हैं आलो के चीज़ पॉस चलिए शुरू करते हैं आलो के चीज़ पॉस बनाने के लिए हमें चाहिए आदा किलो बॉइल आलो, मोजरिला चीज, ब्रेट क्रम्स, स्वीप कॉन, चॉप्ड ओनियन, दो चमच कॉन फ्लार और दो चमच मैगा, काली मेच, खरा धन्मिया, चिली फ्लेक्स, और इगैनो, कैपसिकम, ग्रीन चिली, स बॉल्ट, स्वाद अनुसार और लह्सकर, तो अब हम अपने बॉइल पोटाटोस को स्मैश कर लेंगे, अपने बॉइल आलो को स्मैश कर लिया है, तो अब हम इसमें बिलाएंगे, ओनियन, प्रिकॉन, और इगेन, जिली फ्लेक्स, काली मिर्च, राधन्या, कैपसिकम, हली मिर्च, लेस, और सोण, हमने पूरे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है, तो अब हम इसके छोटे-छोटे बॉल्स बनाने के लिए तेल को अपनाई कर लेंगे, इस आलो के मिश्रम से हम छोटे-छोटे बॉल्स मना लेंगे, बॉल्स मनाने के बाद इसके अंदर एक गोल दालेंगे, इसके अंदर एक चीज़ क्यूब दालेंगे, और इसे इस तरह से गोल करेंगे, और कवर करेंगे, ताकि चीज़ वहार ना निकले, अब हमारे चीज़ बॉल बाइंडिंग के लिए तैयार है हमने बाइंडिंग के लिए ब्रेड क्रम्ज लिया है और माइदा और कॉन फ्लोर का गोल इन दोनों में हमने स्वाद अनुसार नमक डाला है यह बाइंडिंग शुरू करते हैं तो अब हम अपने बॉल को ब्रेड क्रम्प में अच्छे से रोल कर लेंगे फिर हम इसी बॉल को घोल में मिक्स करेंगे फिर हम इसे ब्रेड क्रम्प में रोल करेंगे डबल क्रिस्पीनस के लिए ऐसे ही हम सारे बॉल को तयार कर लेंगे तो अब हमारी चीज बॉल्स पाइंडिंग के बाद कुछ इस तरह तयार हो गए हैं अब हम इन्हें फ्राइ करने जा रहे हैं इन्हें धीमी आँच पर बड़े आराँ से फ्राइ करें बॉल्स का कलर गोल्डन ब्राउन में बदलने तक इसे धीमी आँच पर आराम से फ्राइ करें अब अपने चीज बॉस बनकर रड़ी हो गए हैं चलिए इसके अंदर का टेक्स्चर देबते हैं माशाओलाः तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई होगी तो इसे लाइक केजिए सब्सक्राइब कीजिए और कॉमेंट करना नहां भूलिए धन्यावात माशाओलाः